नमस्कार दोस्तों, मैं मनसा राम राम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel SM STUDY GURU पर। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा कर्मचारी राज्य बीमा निगम में जो है भर्ती आ चुकी है। अड़तीस सौ पैंसठ प्लस पदों की भर्ती जो है, और इसमें कक्षा दस, कक्षा बारह और ग्रेजुएशन वालों को मौका जो है दिया जा रहा है। अगर आप टेंथ पास भी हैं तो आपके लिए भी बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है। हर एक चीज़ यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, क्या योग्यता होगी, क्या उम्र सीमा होगी, Salary क्या होगी, सिलेबस क्या होगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा और पिछले वर्षों में क्या कट ऑफ देखने को मिली थी, क्योंकि कर्मचारी राज्य बीमा निगम की वैकेंसी जो है काफ़ी दिनों के बाद देखने को मिली है और ये ऐसी वैकेंसी है जो कि पहली बार अड़तीस सौ पैंसठ पदों पर जो है भर्ती आई है। इसमें UDC, stenographer और एमटीएस के पद जो है शामिल हैं। हर एक चीज़ यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम अगर बात करें कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, तो फॉर्म को भरने से पहले इस वीडियो को आपको कंप्लीट जरूर देख लेना है। हर एक डॉक्यूमेंट्स के बारे में यहाँ पे बात करेंगे और कौन सी गलतियाँ हैं जो आपको नहीं करनी है फॉर्म को भरते समय और तैयारी के दौरान, तो ये सब कुछ यहाँ पे मिलने वाला है। तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आप अगर देखना चाहते हैं कि आपके राज्य में कितनी वैकेंसियां जो है निकली हैं, UDC और स्टेनोग्राफर और एमटीएस की कितनी वैकेंसियां आपके राज्य में जो है निकली हैं, तो यहां पे आप देख सकते हैं। आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, E S I C dot N I C dot in पे जाना है और रिक्रूटमेंट सेक्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आप राज्य सेलेक्ट करेंगे, ऑफिस यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद आप सर्च ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे काफ़ी जो है वैकेंसियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी। तो आप यहाँ पे न्यू दिल्ली के देख सकते हैं, यहाँ पे न्यू दिल्ली के लिए दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे पटना के लिए दिया गया है, UDC यानी मल्टीटास्किंग और अपर डिवीजन क्लर्क के लिए, और यहाँ पे स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन है। तो हर एक चीज़ यानी कि अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित राज्य सब में जो है वैकेंसी आ चुकी है। तो हम हमने लिस्ट तैयार कर ली है, कितनी वैकेंसी किस राज्य में है सब कुछ हम वहां पे दिखा सकते हैं। अगर आपको ऑफिशियली अपने राज्य की देखना है तो यहां पे आप देख सकते हैं, सब कुछ यहां पे दिया गया है, हर एक राज्य के बारे में दिया गया है। तो आपके सामने पीडीएफ लगी हुई है, आप देख सकते हैं। असम के लिए एक वैकेंसी, UDC के लिए है, एमटीएस के लिए यानी कि टोटल अट्ठारह पोस्ट हैं। आंध्र प्रदेश के लिए यहाँ पे पैंतीस पोस्ट हैं। सब कुछ आप देख सकते हैं, स्टेनोग्राफर, एमटीएस, सब कुछ जिस राज्य से आप अप्लाई करना चाहते हैं उस राज्य का आप देख सकते हैं। यानी कि फॉर्म को आपको एक ही फॉर्म को भरना है, वहाँ पे सब कुछ सेलेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको सेंटर भी मिल जाएगा आपके ही क्षेत्र में जहाँ पे आप चाहेंगे। तो सब कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। दिल्ली की बात करें तो यहाँ पे दिल्ली में दो सौ पैंतीस जो है UDC की वैकेंसी है, स्टेनोग्राफर के तीस पद हैं और दो सौ बानबे एमटीएस के पद हैं, टोटल पाँच सौ सत्तावन पद हैं। यानी कि दिल्ली में सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल रही है। बाकी आप बिहार में देख सकते हैं तैंतालीस, सोलह और सैंतीस, यानी टोटल छियानवे पोस्ट हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम अगर बात करें हिमाचल प्रदेश के बारे में यहाँ पे देख सकते हैं चौवालीस पोस्ट हैं, झारखंड में बत्तीस हैं, कर्नाटक में दो सौ बयासी हैं, केरल में एक सौ तीस हैं, मध्य प्रदेश में एक सौ दो हैं, महाराष्ट्र में पाँच सौ चौरानवे हैं, गुवाहाटी में अट्ठारह हैं, उड़ीसा में चौहत्तर हैं और पुडुचेरी में चौदह हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी अच्छी पोस्ट है। अगर हम यहाँ पे टोटल पोस्टों की बात करें तो अड़तीस सौ पैंसठ प्लस पोस्ट हैं। जो भी यहाँ पे उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट हैं वो भी देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश में यहाँ पे छत्तीस पोस्ट UDC के लिए हैं, पाँच पोस्ट स्टेनोग्राफर के लिए हैं, एक सौ उन्नीस पद एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टॉप के लिए हैं, जहाँ पे टेंथ जो है पास मांगा गया है। तो अभी हम सब कुछ यहाँ पे बताने वाले हैं। एक सौ साठ पोस्ट यहाँ पे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं तमिलनाडु में तीन सौ पचासी पोस्ट हैं और पंजाब में यहाँ पे एक सौ अट्ठासी पोस्ट हैं। तो टोटल यहाँ पे अड़तीस सौ पैंसठ पोस्ट यहाँ पे जो है निकाली गई हैं और उन्नीस सौ चौंसठ पोस्ट हैं एमटीएस के लिए, एक सौ पैंसठ पोस्ट हैं स्टेनोग्राफर के लिए और सत्रह सौ छत्तीस पोस्ट हैं यहाँ पे UDC के लिए। यहाँ पे अभी हम सिलेबस की जब बात करेंगे तो UDC का सिलेबस और MTS का सिलेबस एकदम सेम है। कई कैंडिडेट सोच रहे होंगे कि एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो क्या हम फॉर्म को भर सकते हैं। अगर एसएससी बैंक आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं और कम समय में आप नौकरी पाना चाहते हैं तो इससे बढ़िया अपॉर्चुनिटी नहीं होगी और काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी अच्छी Salary है। तो सब कुछ यहाँ पे हम देख लेते हैं। हमने सब कुछ पीडीएफ के दौरान तैयार कर लिया है। नोटिफिकेशन बहुत ही बड़ा है, उसको पढ़ने से अच्छा हमने शॉर्ट में जो है बना दिया है, सब कुछ वहाँ पे दिखा देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ESIC vacancy 2021-22 के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है। पोस्ट का नाम है UDC, MTS और Steno. वैकेंसी है अड़तीस सौ पैंसठ प्लस पोस्ट है। कैटेगरी का अगर हम बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है और इतनी सारी वैकेंसी यहाँ पे पहली बार देखने को मिल रही है। नेक्स्ट यहाँ पे एप्लीकेशन का मोड है, ऑनलाइन आपको फॉर्म को भरना है, ऑफिशियल साइट मैंने बता दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे एग्जाम टाइप की बात करें तो प्री होगा, मेंस होगा और स्किल टेस्ट होगा। यानी कि अगर हम बात करें UDC में तो UDC में और यहाँ पे स्टेनोग्राफर में स्किल टेस्ट होगा, बाकी MTS के लिए यहाँ पे एग्जाम होगा प्री और मेंस का। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें कि जॉब लोकेशन, तो जॉब लोकेशन क्या होगी कि आप अपने ही राज्य में नौकरी पा सकते हैं, यानी ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, किसी भी राज्य के लिए आप फॉर्म को भर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें Salary की, तो Salary यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ और प्लस जो भी सुविधाएं मिलती हैं वो सब कुछ आपको मिलने वाला है। यहाँ पे UDC और स्टेनोग्राफर की ये Salary रहने वाली है। नेक्स्ट MTS की बात करें तो अट्ठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक आपको Salary यहाँ पे देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें कि फॉर्म को कब से अप्लाई करना है तो पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे और पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस तक ये फॉर्म लास्ट डेट होगी, तो इसको ध्यान में रखना है। पंद्रह जनवरी से आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे, आपको फॉर्म को भर देना है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें यहाँ पे अपर डिवीजन क्लर्क यानी कि यूडीसी की बात करें तो यहाँ पे सिंपल आप अगर ग्रेजुएट हैं, यानी कि आपने ग्रेजुएट की डिग्री ली है, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीटेक कुछ भी किया है तो आप फॉर्म को भर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे है वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर को चलाना आना चाहिए, ऑफिस पे काम करना, ऑफिस सूट जो है उसको पे काम करना आना चाहिए, डेटाबेस की जानकारी होनी चाहिए, ये सब कुछ जानकारी होनी चाहिए। यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट जो है नहीं मांगा गया है कंप्यूटर का। यहाँ पे सिंपल ग्रेजुएशन आपको होना चाहिए और कंप्यूटर की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें कि उम्र सीमा की, तो 18 से 27 वर्ष जो है उम्र सीमा मांगी गई है। मिनिमम अट्ठाईस, अट्ठारह वर्ष होना चाहिए 15 फरवरी 2022 तक, और मैक्सिमम यहाँ पे 27 और प्लस अगर आप ओबीसी के हैं तो 3 साल का जो है आपको वेटेज मिलेगा, यानी कि 30 वर्ष, और एससी एसटी हैं तो आपको जो है सिंपल यहाँ पे 5 वर्ष जोड़ देना है। नेक्स्ट यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 वर्ष की छूट जो सरकारी मिलती है वही यहाँ पे भी रखी गई है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें एग्जाम पैटर्न की, तो यहाँ पे प्री होगा, मेंस होगा और स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में कंप्यूटर नॉलेज के बारे में आपकी जानकारी देखी जाएगी कि आपको कुछ आता है, काम करना नहीं आता है कंप्यूटर पे। अगर हम प्री की बात करें तो प्री जो है क्वालिफाइंग नेचर का होगा और अभी हम सिलेबस बताएंगे वहाँ पे सब कुछ क्लियर कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे स्टेनोग्राफर की बात करें तो यहाँ पे ट्वेल्थ पास मांगा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे स्किल टेस्ट, स्किल टेस्ट में क्या होगा तो आप देख सकते हैं 10 मिनट में 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी होनी चाहिए। ट्रांसक्रिप्शन की बात करें तो 50 मिनट में 50 मिनट इंग्लिश टाइपिंग आपको करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे 65 मिनट हिंदी टाइपिंग करना होगा कंप्यूटर पे। और इस मेंस प्लस स्किल टेस्ट, यहाँ पे एक एग्जाम होगा और नेक्स्ट यहाँ पे स्किल टेस्ट होगा, यानी कि प्री का एग्जाम यहाँ पे नहीं होगा, डायरेक्ट मेंस का एग्जाम होगा स्टेनोग्राफर के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे हम अगर बात करें एमटीएस के लिए, एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए टेंथ पास मांगा गया है, यानी कि आप अगर कक्षा 10 पास हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, किसी भी राज्य के हैं, कहीं के भी हैं, आप इंडिया के हैं तो आप फॉर्म को भर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे 18 से 25 वर्ष की उम्र सीमा जो है मांगी गई है और एससी के लिए, एसटी के लिए 5 वर्ष की छूट जो कि मैंने पहले बता दिया है, और 3 वर्ष के लिए ओबीसी की छूट। और यहाँ पे सर्टिफिकेट जो ओबीसी का, एससी एसटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए वो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, तो इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए तो यहाँ पे 10 वर्ष की छूट जो है देखने को मिलती है, तो यहाँ पे 35 वर्ष तक अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो वो फॉर्म को भर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम एग्जाम की बात करें तो प्री होगा, क्वालिफाइंग और मेंस होगा। मेंस की मेरिट जो है जुड़ेगी, उसमें 10 गुना जो है बच्चे बुलाए जाएंगे, जितनी वैकेंसी होगी इंटू टेन, यानी कि अड़तीस सौ पैंसठ, अड़तीस सौ पैंसठ टोटल वैकेंसी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर 10 गुना बुलाया जाएगा तो यहाँ पे एक जीरो सिंपल सा बढ़ जाएगा, तो 38,650 कैंडिडेट यहाँ पे एग्जाम में जो है क्वालिफाई किए जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं तो यहाँ पे हमने Salary की भी बात कर ली है और नेक्स्ट यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन की भी बात कर ली है। सब कुछ आपको पोस्ट वाइज बता दिया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट अगर एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट के बारे में भी हमने यहाँ पे सब कुछ क्लियर कर दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने बताया कि आप अगर सिंपल इंडिया के हैं तो आप फॉर्म को भर सकते हैं, किसी भी राज्य के हैं कोई मैटर यहाँ पे नहीं करता है। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे फोटोग्राफ होना चाहिए, सिग्नेचर आपका और लेफ्ट थंब आपका जो है होना चाहिए। ये सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। और 15 फरवरी लास्ट डेट है तो इसको भी ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे आपको एक रिटर्न में जो है देना होगा डिक्लेरेशन, तो वो डिक्लेरेशन भर के आपको जो है यहाँ पे अपलोड करना होगा फॉर्म को भरते समय। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर उसके बाद पेमेंट फीस जो है पेमेंट करना होगा, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करने हैं। तो यहाँ पे तीन स्टेप में ये फॉर्म को भरना है। W W W dot E S I C dot N I C dot in पे आपको जा करके ये सब कुछ आपको वहाँ पे मिल जाएगा, वहाँ से ही आपको फॉर्म को भरना है। ऑफिशियल वेबसाइट से ही फॉर्म को भरें, किसी अन्यथा साइट से ना भरें। आप जा सकते हैं वहाँ पे सरकारी रिजल्ट पे भी जो है आपको ये मिल जाएगा फॉर्म। नेक्स्ट यहाँ पे फीस की बात करें तो यहाँ पे ढाई सौ रुपये की फीस रखी गई है एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए। बाकी जो है ऑल कैटेगरी के लिए यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये फीस रखी गई है। तो देख सकते हैं इसको। आपको फॉर्म को भरते समय यहाँ पे ई रिसिप्ट जरूर ले लेनी है, जो भी पेमेंट आप करेंगे उसका जो है ई रिसिप्ट आपको ले लेनी है यहाँ पे क्लियरली। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फोटो का साइज क्या होगा, तो 20 केबी से 50 केबी के बीच में फोटोग्राफ होना चाहिए। नेक्स्ट सिग्नेचर आपका 10 केबी से 20 केबी के बीच में होना चाहिए। लेफ्ट थंब यहाँ पे 20 केबी से 50 केबी के बीच में यहाँ पे होना चाहिए। तो सब कुछ यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हैंड रिटन डेली डिक्लेरेशन जो है 50 केबी से 100 केबी के बीच में यहाँ पे होना चाहिए। कैपिटल लेटर में आपको डिक्लेरेशन नहीं करना है, आपको स्मॉल लेटर में ही यहाँ पे लिख करना है, यहाँ पे लिखा गया है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं तो ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। बाकी सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन जहाँ पे भी आप जिस राज्य से भरते हैं उसमें आपका जो है देखने को मिल जाएगा, अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं कि स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, अब अगर हम यहाँ पे सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में यहाँ पे UDC यानी कि अपर डिवीजन क्लर्क का जो सिलेबस दिया गया है इसमें 25-25 क्वेश्चन जो है चार सब्जेक्ट के दिए गए हैं। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का यहाँ पे 25 क्वेश्चन है, 50 नंबर का है। जनरल अवेयरनेस है 25 नंबर क्वेश्चन है, 50 नंबर के हैं। क्वांटिटी एप्टीट्यूड है 25 नंबर, यहाँ पे 50 नंबर के हैं, 25 क्वेश्चन है। नेक्स्ट यहाँ पे इंग्लिश 25 क्वेश्चन है, 50 नंबर के हैं। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे और 200 नंबर का ये पेपर होगा। नेक्स्ट यहाँ पे एक घंटे का टाइम आपको दिया गया है, तो एक घंटे में सब कुछ यहाँ पे 100 क्वेश्चन आपको करने होंगे।
अगर यहाँ पे हम क्वेश्चन के लेवल की बात करें तो इसका प्रीवियस ईयर का पेपर आपको 2019 को देख लेना है। बाकी आईबीपीएस क्लर्क के पैटर्न पर यहाँ पे ये पेपर देखने को मिलेगा। यहाँ पे जनरल अवेयरनेस जो करंट अफेयर के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे तो उसको भी आप देख सकते हैं। एक बटा चार यहाँ पे निगेटिव मार्किंग है, तो इसको भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे मेन एग्जाम है और यहाँ पे प्री एग्जाम जो क्वालिफाइंग नेचर का है सभी पैटर्न पे। नेक्स्ट यहाँ पे मेंस एग्जाम के हिसाब से मेरिट बनेगी, तो उसका भी देख सकते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस केवल इंक्रीज कर दिए गए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कि 200 क्वेश्चन 200 नंबर के यहाँ पे 2 घंटे का टाइम दिया गया है। सेम सब्जेक्ट है, यहाँ पे रीजनिंग है, जनरल अवेयरनेस है, क्वांटिटी एप्टीट्यूड है और यहाँ पे इंग्लिश कंप्रीहेंशन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें स्किल टेस्ट के बारे में तो स्किल टेस्ट यहाँ पे होगा preparation of two power point slides. Power point slides यहाँ पे 10 नंबर का जो है टेस्ट होने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे एमएस वर्ड पे आपका टेस्ट होगा 20 नंबर का होगा और यहाँ पे एमएस एक्सेल पे 20 नंबर का, यानी टोटल 50 नंबर का यहाँ पे टेस्ट होने वाला है। 30 मिनट में आपको करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे स्टेनोग्राफर की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं एक एग्जाम होना है, उसके बाद स्किल टेस्ट होना है। तो यहाँ पे इंग्लिश के 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे 100 नंबर के, और रीजनिंग एबिलिटी के 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पे 50 नंबर के, और जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 नंबर के यहाँ पे पूछे जाएंगे, यानी कि टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर के होंगे। और यहाँ पे सेक्शनल जो है टाइम आपको दिया जाएगा, यानी कि 70 मिनट में आपको इंग्लिश करना है, उसके बाद 25-25 मिनट यहाँ पे 35 मिनट में रीजनिंग करना है और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस 25 नंबर की करना है। यहाँ पे ओवरऑल कट ऑफ बनाना है आपको, यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ नहीं क्वालिफाई करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं स्किल टेस्ट मैंने बता ही दिया था। इंग्लिश टाइपिंग यहाँ पे 50 मिनट की होगी और यहाँ पे हिंदी 60 मिनट का टाइम दिया जाएगा, सॉरी पैंसठ मिनट का टाइम दिया जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये सब कुछ आपको क्लियर पहले मैं कर दिया हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें यहाँ पे तो ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे M T S, M T S के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं 25-25 नंबर के यहाँ पे 4 सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, सेम UDC के सेम जो है होगा यहाँ पे ये पेपर। केवल पैटर्न में थोड़ा देखने को उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है क्योंकि वो UDC अपर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट है और यहाँ पे MTS मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए पोस्ट है, तो क्वेश्चन के लेवल में केवल उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर का ये पेपर होगा और 1 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। प्री एग्जाम यहाँ पे MTS के लिए क्वालिफाइंग नेचर होगा, बाकी मेंस के लिए यहाँ पे क्वालिफाई करना होगा और मेरिट उसी से बनेगी। तो ये मेंस के लिए भी सिलेबस देख सकते हैं, सेम UDC की तरह है। यहाँ पे 50 50 50, यहाँ पे 200 क्वेश्चन है, 200 नंबर है, 2 घंटे का टाइम है, तो इसको भी देख सकते हैं।
अगर आप तीनों पोस्ट के लिए फॉर्म को भरना चाहते हैं तो फॉर्म को आपको अलग अलग भरना होगा, यानी कि UDC के लिए अलग से फॉर्म आपको भरना होगा, एमटीएस के लिए अलग और स्टेनोग्राफर के लिए अलग यहाँ पे फॉर्म को भरना होगा। फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा, ये सब कुछ मैंने बता दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट पॉइंट देख सकते हैं कि the candidate are advise to submit single online application for a single post, यानी कि एक पोस्ट के लिए आपको एक फॉर्म को भरना होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, बाकी यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको सही सही आपको डालना होगा। तो सब कुछ यहाँ पे आई होप मैंने डिस्कस कर लिया है। और राशन कार्ड और लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस ये आपकी वैलिड आईडी प्रूफ नहीं होंगे, तो आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड है, ये सब कुछ आपको सुनिश्चित कर लेना है। तो सब कुछ यहाँ पे हमने डिस्कस कर भी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस ये सब कुछ डिस्कस कर लिया हूँ। बाकी अगर आपका कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।